Hi Welcome Back, मैं हूरापिसनाय पिसमेरे वीडियो में हम Adams theorem और Adams theorem और identity यूज़ करते हुए Equivalence of regular expression को कैसे proof करें वो हम देख चुगे आज की वीडियो में हम Adams theorem को यूज़ करके अगर D.F.E. दिया है तो उसका regular expression कैसे generate चरें वो सीखने बार लेकिन इससे पहले कि हम सुरू करें चोड़ा सा इंफॉर्मेशन सेयर करना चाहूंगा इस चैनल में हम हरे वीडियो दो डिफर्ट लैंगे में प्रोड्यूस करने हैं इंदी और इंग्लिस अगर आपको ये वीडियो इंग्लिस में देखना है तो टेस लिस्तों में लीज दिया हुआ है और अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करतीजिए साथे साथ बेल आइकाम में प्रेस्ट करतीजिए ताकि आने वाले वीडियो के आपड़ेट्स आपको मिलते रहे तो चलिए शुरू करते हैं तो इसे पहले के हम सुरू करें जो चलिए देख लेते हैं अगर हमारे पास पी और क्यूग दो रेगिलर एक्स्प्रेशन है और पी में एप्साइलों नहीं है इसका मतलब उसमें नल स्प्रिंग नहीं है और हमारे इक्वेशन जब है और एक हैंünde 2 Q plus R P फॉर में है तो इसका एक यूनिक सळईचन nor आज़ेगा जो की R क्यों पीस्ता होगा इसका प्रूफ जो है हम इसके वाले वीडियो में देख चुके हैं और जब हम एड़न्स तेरम को यूज करते हुए डिटर्बिलिश्टिक फाइनेंट और्टमेरिका से रेगलर एक्स्प्रेशन जेनरेट करते हैं तो कुछ एक एजंशंस हैं कि एक ही इनिशियल स्टेट होना चाहिए और हम एड़न्स तेरम को रेगलर एक्स्प्रेशन फाइंड करने के लिए जब हम यूज करते हैं तो डिएफए पर ही यूज कर सकते हैं तो यह है उसके स्टेप्स हम इसको कैसे फॉलो करने वाले हैं लेकिन इसको कुछ दर बात देखेंगे पहले एक एक्जाम्पल देख लेते हैं उसको समझता हैं फिर आकर इसको अगर हम डिस्कॉस करेंगे तो आपको अच्छे से समझने हैं रहा है तो यह डी एफए हमको दिया हुआ हैं, तो first step हम यह करने वाले हैं कि इसका state equation निकार देए, state equation मतलब क्या है, हर एक state को दूसरे state से हम कैसे पहुंच सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर state A है, state A को हम state A से zero transition से पहुंच सकते हैं, या फिर state B से zero transition से पहुंच सकते हैं, देखे यहाँ पर A से A को हम zero transition में आ सकते हैं या फिर state b से भी हम zero transition में आ सकते हैं और यहां पर epsilon इसलिए लिखे हैं यह state a एक starting state है इसका मतलब जितने starting state होगे वहीं पर हम epsilon लिखेंगे तो second state के यह state equation देख लेते हैं state b को हम state a से आ सकते हैं one transition पे या फिर state b को state b से one transition पे आ सकते हैं देख सकते हैं यहां पर state b के लिए एक incoming age है a से जिसपर की one लिखा है इसका मतलब state b को हम state a से one transition में आ सकते हैं या फिर state b को state b से one transition में आ सकते हैं यह दोनों equation को हम numbering कर लिए one power two तो first step यह करेंगे कि Adam's theorem apply करेंगे equation number two पे तो Adam's theorem क्या था? Adam's theorem में यह था कि अगर p और q दो regular expression हैं और p में null string नहीं है और हमारे equation r equal to q plus rp format में है तो इसका solution हो जाएगा r equal to q p star तो इसको apply करते हैं हम लोग अगर इसको हम equation two पे apply करते हैं तो यह बन जाएगा a1 one star क्यों? यहाँ पर देखिए यह वाली जो part है a1 यह हो गया q यहाँ पर r अगर है तो यहाँ पर r है तो यह बन गया p तो q p star format में लिखेंगे तो इसलिए b equal to a1 one star हम लिखेंगे तो चलिए यह equation three को equation one में substitute करते हैं जब हम equation one में substitute करते हैं तो b के जगा a1 one star हम लिखेंगे तो क्या होगा? a equal to a0 plus a1 one star zero plus epsilon यहाँ से हम a common लेंगे अगर तो यह इस तरह से नजर आएगा और अब भी हम add a theorem apply कर सकते हैं यहाँ पर भी a है यहाँ पर भी a है इसका मतलब यह जो bracket में है यह बन गया हमारा p और epsilon बन गया q तो अगर इसको हम regular expression जंकेट करते हैं तो यह बन जाएगा zero plus zero one star zero का whole star यह खाली equation a के लिए solve करना है नहीं हम वह equation के लिए solve करेंगे जो यह dfa का final state तो यहाँ पर equation one जो था initial state था और final state था इसलिए equation a के लिए solve करेंगे तो चलिए इसमें क्या-क्या state apply के उसको पहले देख लेते हैं अगर एक dfa दिया हुआ है तो उसको हम regular expression में कैसे convert करेंगे हर एक state का हम state equation निकालते हैं अगर q1 एक state है तो q1 का कौन से transition हम apply करेंगे ताकि q1 में आएं या फिर q2 state से कौन से transition में हम q1 में आएं इस तरह से हम लिखेंगे अगर q1 state एक initial state है तो यहाँ पर हम epsilon होंगे लिखेंगे तो इसी तरह से हर एक state का state equation लिखेंगे यहाँ पर देखेंगे wij format में जो लिखा है वो है regular expression यहाँ फिर अगर q i से q j तक एक state जाता है तो वहाँ पर जो symbol लिखा गया है तो उसी को हम wij लिखेंगे और यह जो equation हम को मिलते हैं final state के लिए हम इसको solve करेंगे अगर एक parallel age आ जाता है हो सकता है कि हमारे dfa में parallel age भी हों इसका मतलब दो state के बीच में एक से ज्यादा transition अगर ऐसा condition आता है तो हर एक age के लिए हम expression लिखें तो चलिए और एक example देखते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो यह हमको एक dfa दिया हुआ है तो इसका state diagram हम देखते है state a को आने के लिए हमारे पास क्या option है हमारे पास c0 है मतलब state c से 0 transition पर आ सकना है और जब कि state a एक initial state है इसलिए हम यहाँ पर epsilon लिखते हैं तो चलिए इसको हम equation number 1 देते हैं second state b state b को आने के लिए state a से 0 transition या फिर state b से 0 transition में आ सकते हैं state c के लिए हम state 1 से 1 transition या फिर state b से 1 transition या फिर state c से 1 transition में हम state c को पहुंच सकते हैं तो यहाँ पर देखिए state a और state b दोनो final state है इसका मतलब क्या है अगर हम state a तक पहुंच रहें तब भी final state है और state b तक भी अगर पहुंच रहें तब भी final state है इसका मतलब state a को भी solve करेंगे फिर state b को solve करेंगे और दोनों का union कर देगे तो चलिए apply करते हैं Adams theorem equation number 2 पे तो क्या हो जाएगा b equal to a zero zero star क्यों यहाँ पर देखिए a zero q बन गया और zero b के साथ जो है वो हो गया b तो q p star मतलब a zero zero star बन गया जो value हमको मिला b का उसको हम equation number 3 में substitute करते हैं यहां पर b1 है तो यहां पर अगर substitute करेंगे तो क्या बन जाएगा c equal to a1 plus a zero zero star 1 और उसके बाद c1 यहां पर हम common ले सकते हैं a तो हमारा equation बन जाएगा यह और अब हम Adams theorem apply करेंगे Adams theorem के लिए यह बन जाएगा हमारा q और c के साथ जो 1 है वो 1 बन जाएगा p तो q p star form में अगर लिखेंगे तो c का equation a one plus zero zero star one इसके साथ one star यह बन गया हमारा Adams theorem जो की value बन गया c के लिए इसको हम equation number five लिखते हैं अगर equation number five को equation number one में substitute करते हैं तो हमको क्या मिलता है यह जो expression के साथ हमको zero मिल जाएगा और वहां बना epsilon भी हम लिखेंगे तो फिर से हम Adams theorem apply कर सकते हैं यह बन जाएगा p और epsilon बन जाएगा q so q p star form में अगर लिखेंगे यह यह तो बन गया state a का solution हमको state b का भी solution चाहिए और state b के लिए हमको a का value substitute करना पड़ेगा तो इसलिए यहां पर अगर हम substitute करते हैं तो state b बन जाएगा यह यह दोनों solution को हम अगर add करते हैं तो हमको मिल जाता है यह regular expression आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा आप और तुरह सब प्राब्लम कीजिए आपको अच्छे से समझ में आएं आने वाले वीडियो में हम regular expression से finite automata के से काम बढ़ करते हैं इसके बाद मेंदे हुआ कि आपके यह एफ दी बढूतना है यहां तो हुआ आपको अगे यहां गयंति हैंग आपके बढ़ प्रका और my अढम दिड़ी है?